रागो चड़ा, ब्रीफ मा सौभाग्य है, कि जब मैं अपने संसद्य जीवन की शुरुवात करी तो आपका संद्रक्षन मुझे प्राप्थ था, लेकिन मेरा दुर्भाग्य भी है सर की एक ही सत्र सिरफ आपके संद्रक्षन में काम करने का मौका मुझे मिला सर इसी के साथ साथ सर जिस दिन मेरी ओत थी उस दिन आपने मुझे एक पंक्च्वालिटी का बड़ा एहम पार्थ पढ़ाया था, मुझे याद है करीब ग्यारा बजे का समय था और क्यूंकि मैं अपने माता-पिता के साथ सुभा पहले गुर्दवारे गया, मत्था टेका, ट्राफिक भी था तो आने में मुझे आट-दस मिनिट देर हो गई तब तक शपत ग्रेंट समारो जो था वो समाप्त हो गया आप मुड कर वापस भी चले गए लेकिन फिर मेरी रिक्वेस्ट पर आप वापस आए आपने punctuality का एक पाठ मुझे पढ़ाया और उसके साथ-साथ मेरी ओथ भी आपने ही कराई दी सर इसके साथ-साथ बस इतना ही कहना चाहूंगा कि आपकी भी जो जर्नी रही, जो यात्रा रही वो कहीना कहीं हम लोगों की यात्रा से मेल खाती है आप भी जैपरकाश नरायन साहपके जो एक भरषटाचार विरोधी आंदोलन रहा उसके एक समिती के अध्यक्श रहे, हम भी भरषटाचार विरोधी आंदोलन से जन्रमे हमारी पार्टी हमारे नेतारविंद केजरिवाल जी तो एक समानता मैं आपके साथ आपके जीवन से ड्रॉऀ करता हूँ इसी के साथ साथ सर आपकी जो एक जर्नी रही वो हम सारे यूवाओं के लिए खास करके एक प्रेज़ना श्रोत है एक साधारन कारेकरता से लेकर एक विधायक, सांसद, मंत्री और फिर ओपराश्ट्रपती के तौर पे आपने अपना सर कारेभार संभाला और मैं बस अंत में इतना कहूंगा कि राज्यसभा का पहला सत्र जब 1952 में हुआ तो उस समय के जो चेर्में थे, डॉक्टर आपने सर उस सारे शब्दों को सार्थक किया है, मैं आपको अपना सफल कारेकाल समाप करने पर बहुत-बहुत बधाई देता हूंगा। रागो मेरे क्याल से प्यार एक ही होता है ना, एक बार दूसरी बार ऐसा होता है ना, पहला प्यार ही होता है ना, मैं इतना अनुभवी नहीं हूं सर, अभी जीवन में इतना अनुभव नहीं हूंआ लेकिन अच्छा होता है सर, इतना समझाया है सर, पहला प्यार अच्छा पिर ने का आवान पिर पिर ने का आवान पिर बार बार होता है थे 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 थे